Morning students. Today we will start Unit 8 Lesson 1. Actually this is a poem. The name of the poem is A Watering Rhyme. Watering होता है पानी देना, राइम कविता, एक पानी देने वाली कविता। आपको पता ही है कि पानी हम पौधों को देते हैं जिससे कि वो बड़े हो जाएं। ये देखिए, ये लड़का भी पौधों को पानी दे रहा है। आइए अब हम इस पोएम को स्टार्ट करते हैं। Early in the morning or the evening hour are the times to water every kind of flower. Early in the morning, early morning होती है बहुत ही सुबह, जल्दी। और द इवनिंग आवर, इवनिंग होती है शाम, आवर घंटा, टाइम्स समय, वाटर पानी, एवरी काइंड हर प्रकार के, फ्लावर फूल। सुबह बहुत जल्दी ही या शाम के घंटों में ये पानी देने का समय होता है हर तरह के फूलों को। मतलब पौधों को पानी जब हम देते हैं, फूलों को जब हम पानी देते हैं, वो या तो हमें अर्ली इन द मॉर्निंग देना चाहिए या इवनिंग के आवर में या शाम को। ये इनका टाइम होता है हर तरह के फूलों को पानी देने का। Watering at noon day when the sun is high doesn't help the flowers, only makes them die. Watering at noon day, noon day होता है दोपहर, दोपहर को पानी देना। When the sun is high, sun Suraj, high Tej, doesn't help मदद नहीं करता, फ्लावर्स फूलों, मेक्स बनाना, डाई मरना। जब हम दोपहर को पानी देते हैं, जब सन जो होता है वो बहुत ही तेज़ होता है, सूरज बहुत ही तेज़ होता है, तो इसमें ये पौधों की हेल्प नहीं करता है बल्कि उनको मार देता है। क्योंकि जब हम दोपहर को पौधों को पानी देंगे तो उस समय सूरज बहुत ही तेज़ होता है और फूलों को पानी देने से वो मर जाते हैं। Also, when you water, water at the roots, flowers keep their mouths where we should wear our boots. Also, भी, व्हेन जब, यू तुम, वाटर पानी, रूट्स जड़ों, फ्लावर्स फूलों, कीप रखना, माउथ्स मुंह। We should wear our, our boots. We हम, वियर पहनना, बूट्स जो हम पैरों में पहनते हैं, एक तरह के जूते।
When you water, जब भी आप पानी देते हो, वाटर एट the roots, पानी हमें जड़ों में देना चाहिए। Flowers keep their mouths where <clears throat> we should wear our boots. Flowers जो होते हैं उनका मुंह कहाँ होता है? जहां हम अपने बूट पहनते हैं, क्योंकि उनका मुंह जो होता है वो जड़ों में होता है। अगर हम जड़ों में पानी देंगे तभी फ्लावर जो होता है वो फलता फूलता है। तो बोला गया है कि फ्लावर्स का जहां मुंह होता है हमें पानी वहां देना चाहिए। हम जहां अपने बूट्स पहनते हैं वहां उनका मुंह होता है। Soak the earth around them, then through all the heat, the flowers will have water for their thirsty feet. Soak सोखना, अर्थ धरती, अराउंड देम उनके चारों ओर, हीट गर्मी, फ्लावर्स फूलों, वाटर पानी, थर्स्टी फीट प्यासे पैर। जो धरती होती है वो उनके चारों तरफ का पानी सोख लेती है। फिर क्या होता है, उससे वो सारी हीट निकल जाती है। जब भी हम पौधों को पानी देते हैं तो धरती उनके चारों तरफ का जो पानी होती है वो सोख लेती है और जो हीट होती है वो निकल जाती है। The flowers will have water for their thirsty feet. फिर पौधों को पानी मिल जाता है, उनके प्यासे पैरों को पानी मिल जाता है। तो स्टूडेंट्स, इसमें बताया गया है कि हमें पानी जो देना चाहिए पौधों को, फूलों को, वो सुबह को देना चाहिए या शाम को देना चाहिए। हमें दोपहर को पानी बिल्कुल भी नहीं देना चाहिए क्योंकि इससे पौधे मर जाते हैं, इससे फूल मर जाते हैं। और हमें पानी कहाँ पर देना चाहिए? रूट्स में, जड़ों में, जहाँ पर हम अपने बूट पहनते हैं, पैरों में, वहाँ पर पौधों का मुंह होता है। तो इस तरह से पौधों की प्यास बुझ जाती है, उनके प्यासे पैरों को पानी मिल जाता है। ये पोएम जो लिखी है पी ए रोप्स ने लिखी है। हम न्यू वर्ड्स को रीड करते हैं। आर, आर होता है घंटा, Watering पानी देना, नून डे दोपहर, बूट्स जो हम जूते पैरों में पहनते हैं, सोक सोखना, हीट गर्मी। तो स्टूडेंट्स, आपने इस पोएम को रीड करना है और इसके डिफिकल्ट वर्ड्स भी रीड करने हैं। Thank you students.